2024 का karma puja kab hai, इस साल कब और कैसे मनाएंगे Karma Puja. Hello everyone, welcome back to my channel kunjofficial, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। कर्मा पूजा भारत का एक लोकप्रिय पूजा है। ये पूजा को बिहार, झारखंड के अलावा आसाम, छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल में धूमधाम से मनाया जाता है। 2024 का कर्मा पूजा कब है, इस पूजा को कैसे मनाया जाता है? इस साल बिहार, झारखंड, बंगाल जैसे राज्यों में 14 सितंबर यानी कि शनिवार के दिन कर्मा पूजा मनाया जाएगा। इस दिन बहन अपने भाई की दीर्घ आयु और सुख शांति की कामना करके भगवान से दुआ मांगती हैं। इस तरह कर्मा पूजा मनाई जाती है। कर्मा पूजा, jhur puja, कर्मा धर्मा कैसे मनाया जाता है? बिहार, झारखंड जैसे राज्यों में ये पूजा बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। ये पूजा को बेजोड़ दिन मनाया जाता है, जैसे 5 दिन, 7 दिन, 3 दिन ऐसे मनाया जाता है। इस दिन पूजा से पहले कुंवारी बहन डाला लेकर नदी या तालाब में नहाने जाती हैं। वे डाला में तालाब या नदी से बालू लेकर आती हैं। इस बालू में 5 तरह का अनाज बोई जाती है, जैसे कि गेहूं, धान, चना, उड़द, मकई, जौ, कुल्थी। पूजा से पहले लोगों ने जंगल से करम पेड़ की शाखा काटकर घर तक लाते हैं, जिस दौरान वे शाखा को ज़मीन से नहीं लगाना होता है। कर्मा पेड़ के शाखा को पूजा से पहले घर के आंगन में अच्छी तरह लगाया जाता है और पारंपरिक गीत के साथ इससे तरह-तरह का चीज़ों से सजाया जाता है। इस दिन लोगों के खेत पर छोटे-छोटे कर्मा शाखा को लगाया जाता है। गांव के सा-, गांव के सारे लोग ये पूजा देखने आते हैं, क्योंकि वे मानते हैं कि ये पूजा कर्मा राजा की पूजा होती है। इस दौरान ब्राह्मण जो पूजा कर रही होती है वे कर्म धर्म की कहानी सुनाकर पूजा करती हैं। इसी दौरान सभी बहन और गांव के व्रत रखने वाले महिलाएं उपवास करती हैं और पूजा में खूब नाच गान करते हैं। पूजा के अगले दिन व्रत रखने वाले महिला नाच गीत के साथ वे करम पेड़ के शाखा को पास के तालाब या नदी में विसर्जित कर देते हैं। कर्मा पूजा बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल राज्यों का बहुत लोकप्रिय त्यौहार है। बहन और महिलाएं अपने भाई के लिए व्रत करते हैं। बहन अपने भाई के सुख समृद्धि के लिए कर्मा व्रत रखती हैं। इस दिन बहन करमदेव से दुआ करती हैं कि उसकी भाई पर कभी कोई संकट न आए। इस दिन करमदेव के पास परिवार के सुख समृद्धि के लिए दुआ करती हैं। वे पूजा से भाई और बहन की रिश्ता मजबूत होती है। भाई के दीर्घ आयु की कामना करके बहन अपने भाई के लिए ये व्रत रखती हैं।
Karma Puja 2024 में कब है? कर्मा पूजा हर साल भाद्र मास शुक्ल पक्ष एकादशी को मनाया जाता है। 2024 में ये व्रत 14 सितंबर के दिन मनाया जाएगा। ये पूजा को बिहार, झारखंड और छत्तीसगढ़ में कर्मा धर्मा jhur puja के नाम से भी जाना जाता है और इसे परिवर्तनी एकादशी भी कहा जाता है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये व्रत कर्मा व्रत वीडियो? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना। Thanks for watching, keep support.